हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, very good evening to all of you. कैसे हैं आप सभी लोग? Alka, Amrikha, Alok, Munna, Sachin, Rohit, very good evening, very good evening to all. Namrata, Jyoti, very good evening. और चलिए अपना ये सेशन हम लोग आगे बढ़ाते हैं। कल के सेशन में हम लोग Classification कर रहे थे और उसका एक टाइप का ही क्वेश्चन देखा था, उसी को आगे बढ़ाते हुए बाकी के टाइप्स भी आज हम लोग देखने वाले हैं। तो एक बार सभी लोग वीडियो को शेयर कर दे जल्दी से और लाइक मत करना भूलिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। Riya, Rajendra, Anchit, Rohit, Pooja, Soni, Sachin, very good evening, very good evening. Rakesh, Raja, Kaushal, Sonu, Rajiv, very good evening. Sachin ji very good evening. Haroon ji, Rakesh ji, Alok ji, statement argument conclusion में very good evening, very good evening, very good evening to all. जल्दी जल्दी से सभी लोग जितने लोग जुड़ चुके हैं एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए, उसके बाद हम लोग अपना ये सेशन शुरू करते हैं। प्लेलिस्ट अपडेट कर दे मैम प्लीज। चलिए हमने बोल दिया है हमारी टेक्निकल टीम को, उन तक ये बात पहुंच गई तो वो प्लेलिस्ट अपडेट कर देंगे। Very good evening to all. Rohit, Namrata, Reena, Lucky, Jyoti. Problem है कैसे सॉल्व होगा, ठीक है। तो अब हम कोशिश करेंगे कि अगला जो चैप्टर उठाएं वो लॉजिकल के पोर्शन का उठा लें, ठीक है। स्टेटमेंट, आर्ग्यूमेंट, स्टेटमेंट, कंक्लूजन यहाँ से उठा करके वो वाला क्लास हम पहले करा देंगे। तो चलिए सभी लोग रेडी हो गए। मैम बैकग्राउंड चेक कर लें, कैसे चेक कर लें भाई, बैकग्राउंड में क्या चेक कर ले। चलिए तो इस क्वेश्चन से आगे बढ़ते हैं। कल लगभग 50 क्वेश्चन हम लोगों ने लगाए थे और उससे आगे की ओर बढ़ रहे हैं और दूसरे टाइप उसी Classification में और भी जिस तरह के क्वेश्चन बनते हैं वो प्रश्न है। क्या कह रहा है, गिद्ध, पतंग, चमगादड़ और उल्लू, ये पांच ऑप्शन आपको पांच आपके सामने जानवर के नाम दिए गए हैं और कहा गया है कि बताइए इन इन सभी में समानता क्या है। और अब आपको चार ऑप्शन दिए हैं जो उसके क्वालिटी बताई गई है उसके बारे में बताया गया। तो बताइए क्या आंसर लगाएंगे। Pooja, Vijay, Ganesh, Swati, Namrata, very good. C answer सही है, मतलब ये सभी उड़ सकते हैं, एकदम सही आंसर है। देखो ये सभी अगर कहोगे रात्रि में उड़ने वाले हैं तो यहाँ पर गिद्ध जो है वो जरूरी नहीं है रात में हो, पतंग रात में हो, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर कहें तो ये क्या है, ये सभी उड़ सकते हैं, ये इनकी क्वालिटी है। अगला क्वेश्चन है नाटक, सिनेमा, दस्तावेजी, रोड शो। अब इन सब में क्या क्या कॉम्बिने बोले कि कॉमन हो सकता है, बताइएगा। एग्जाम कब होगा रिया जी, आ, इसके बारे में बताया गया होगा आपको। विजय, विशा, गुड इवनिंग विशाल जी, बहुत अच्छे हैं।
जय हिंद गौरव, धनंजय, सद्दान, अरविंद, नमस्ते। सेकंड ऑप्शन बता रहे हैं ए, ए में है इन सब का इस्तेमाल कोई सामाजिक संदेश देने के लिए किया जा सकता है। तो ध्यान दीजिए, नाटक, सिनेमा, दस्तावेजी रोड, दस्तावेजी और रोड शो, ये सारे ही सारे क्या है? बिल्कुल ऑप्शन ए सही है कि सामाजिक संदेश देने के लिए इनका उपयोग किया जा सकता है। अगर किसी के मन में आया कि ये सभी थिएटर्स में प्रदर्शित किए जाते हैं तो आपको बता दें गलत होगा, क्योंकि रोड शो रोड पर किए जाते हैं, थिएटर पर नहीं किए जाते हैं। ठीक है, केवल अंग्रेजी भाषा में ही होते हैं, गलत हो गया, कोई समानता नहीं भी गलत हो गया। अगला है पारा तरल, गन पाउडर ठोस, कपूर गैस और हीलियम गैस, इन चारों में वो कौन सा है जो विषम है? बहुत बढ़िया सद्दाम, मोहित, लकी, राज, आंसर कीजिएगा। पारा क्या होता है? तरल पदार्थ अवस्था में होता है। गन पाउडर क्या है? ठोस अवस्था में होता है। कपूर गैस अवस्था में होती है और हीलियम क्या होती है? हीलियम भी गैस अवस्था में होती है। तो बहुत बढ़िया, जिन्होंने बी आंसर दिया है गलत। गन पाउडर क्या है? पाउडर क्या है? वो भी आपको ठोस अवस्था में ही मिलता है। ठीक है, कपूर हमारा है जो कपूर को बोल रहा है गैस, कपूर गैस अवस्था में नहीं मिलती है, कपूर हमको ठोस अवस्था में मिलती है, ना कि गैस अवस्था में। इसलिए इन सब में विषम है कपूर, जो कि गैस में नहीं होता, ठोस अवस्था में होती है। नाव, जहाज, पनडुब्बी, क्रीड़ा, नौका, याच, आंसर बताइएगा। तीन का सी, चलिए देखते हैं। बहुत बढ़िया, तीन का सी, नरेश, ब्रजेश, बहुत बढ़िया, अभय, नम्रता, बहुत बढ़िया, शबीर, वेरी गुड। अब यहां पर देखिए, नाव, जहाज, पनडुब्बी, क्रीड़ा, नौका, ये सभी क्या है? ये सभी पानी में विहार करते हैं। ठीक है, ये सभी क्या है? पानी में चलने वाले हैं, पानी में विहार करते हैं, is the right answer. Argon, neon, xenon और हाइड्रोजन, इन चारों में वो कौन सा है जो विषम है? और एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितने लाइक्स हैं और जितने लाइव हैं दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिन्होंने लाइक नहीं किया है, जल्दी से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा आप जिस भी ग्रुप में ऐड हो। पांचवे का डी आंसर जिन्होंने कहा है एकदम सही है आप सबका आंसर। आर्गन, जेनॉन और नियॉन ये सारी क्या है? अकर्मक क्रियाएं हैं और ये सकर्म, अकर्मक है। हाइड्रोजन आपकी क्या हो गई है? हाइड्रोजन, बाकी तीनों अक्रिय गैस हैं और हाइड्रोजन आपकी सक्रिय गैस होती है। बहुत बढ़िया जिन्होंने आंसर दिया है, लाइक कर दिया, बहुत बढ़िया जिन्होंने लाइक कर दिया है। अगला क्वेश्चन है, बाद, पहले, उत्तराधिकारी, पूर्ववर्ती, प्रथम, दूसरा, भविष्य, अतीत, आंसर बताइएगा।
बहुत बढ़िया, सी आंसर जिन्होंने किया है एकदम सही है। बाद और पहले एक दूसरे का अपोजिट है, उत्तराधिकारी और पूर्ववर्ती भी एक दूसरे का अपोजिट है, भविष्य और अतीत भी एक दूसरे का अपोजिट है, लेकिन प्रथम और दूसरा ये एक दूसरे का अपोजिट नहीं है, इसलिए आंसर क्या लगाएंगे? ऑप्शन सी, वृत्ताकार वृत्त। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रथम का अंत होता है, एकदम सही है। अगला प्रश्न का आंसर कीजिएगा। बहुत बढ़िया जिन्होंने आंसर किया हुआ है। देखो वृत्ताकार जो होता है उसको वृत्त बोलते हैं, वृत्ताकार आकृति को वृत्त बोलते हैं, आयताकार आकृति को आयत बोलते हैं और रेखाकार आकृति को रेखा से, रेखा से मिलकर रेखाकार आकृति बनती है, ठीक है। लेकिन वर्ग में वर, विकर्ण से मिलकर वर्ग नहीं, वर्ग के अंदर हमको क्या देखने को मिलता है? विकर्ण देखने को मिलता है, ना कि विकर्ण से वर्ग बनता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। आंसर लगा दें, ऑप्शन सी होगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। बल्ब, सूर्य, लैंप, मोमबत्ती। मैम मेरा ऑल क्वेश्चन ऑप्शन सी और ऑप्शन डी आंसर कर रहे हैं। बल्ब, सूर्य, लैंप और मोमबत्ती, ये सभी क्या है? ये सभी रोशनी के स्रोत हैं। और आंसर सही क्या होगा हमारा? ऑप्शन डी। डी ऑप्शन हम सबका सही है, बहुत बढ़िया, सभी ने डी आंसर किया है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। बजट पत्र, ग्रीष्म सत्र, यहाँ पर सत्र होगा, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र। अब बजट सत्र, ग्रीष्म सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र, ये सारे जो शब्द हैं वो भारतीय संसद से संबंधित है, हमारी संसद से रिलेटेड है। और ए आंसर जो कर रहे हैं उनका गलत है। <clears throat> ए आंसर इसलिए गलत है क्योंकि यहां पर सत्र दिया हुआ है ना कि पत्र दिया हुआ है। सत्र जिसको हम लोग बैठक बोलते हैं, और बैठक तीन प्रकार की होती है, एक बजट सत्र होता है, एक मानसून सत्र होता है और एक शीतकालीन सत्र होता है। ये पॉलिटी में आपको पता होना चाहिए, इसके लिए गलत आंसर मत करो। ग्रीष्म सत्र कोई सत्र नहीं होता, एक बजट सत्र बैठता है, एक होता है मानसून और एक होता है शीतकालीन। ग्रीष्मकालीन कोई सत्र नहीं होता, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। कछुआ, केकड़ा, मेढक और मछली।
इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर दें, ठीक है, इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर देंगे। देखो, कछुआ, केकड़ा, मेढक, मछली, टर्टल, क्रैब, फ्रॉग और फिश में जो टर्टल है, जो क्रैब है और जो फ्रॉग है, ये आपका जमीन पर भी रहता है और पानी में भी रह सकता है। लेकिन अगर फिश की बात करें, वो आपकी सिर्फ और सिर्फ पानी में रहती है, वो आपकी जमीन पर चल करके आपसे मिलने नहीं आती है। तो आंसर होगा क्या हमारा डी वाला, जिसमें फिश दिया हुआ है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। शनि, धरती, शुक्र और बृहस्पति, सैटर्न, अर्थ, वेनस और जुपिटर, क्या आंसर लगाएंगे? <clears throat> ऑप्शन डी, बहुत बढ़िया। इस क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। बहुत बढ़िया, जिन्होंने बी आंसर किया है। बी में क्या दे रहा है? अर्थ, और अर्थ पे लाइफ है, अर्थ पे जीवन है, लेकिन शनि, शुक्र और बृहस्पति पे जीवन नहीं है। तो इन चारों में है तो सबके सब ग्रह, लेकिन जो धरती है उस पर हमको जीवन देखने को मिलता है, इसलिए हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन बी। जो सी आंसर कर रहे हैं उनका आंसर गलत है। अगले प्रश्न पर आते हैं। Thomas A Edison, Virat Kohli, Alexander Graham Bell, Albert Einstein, क्या आंसर लगाएंगे बताइएगा। बी, बहुत बढ़िया। ध्यान दीजिए, जिन्होंने विराट कोहली कहा हुआ है, जो भी विराट कोहली आंसर कर रहे हैं ऑप्शन बी, क्या लॉजिक है ध्यान दो। Thomas A Edison, Alexander, Albert Einstein, ये सब हमने नाम कहाँ पढ़े हुए हैं? साइंस में। ये तीनों ही क्या है? ये तीनों ही वैज्ञानिक हैं। लेकिन विराट कोहली हमारा क्रिकेट है, ना कि ये कोई साइंटिस्ट है, ना ही कोई ये वैज्ञानिक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला question, desktop computer, mobile phone, iPod और लैपटॉप। बहुत बढ़िया, जिन्होंने आंसर, मैम मेरा मोबाइल गिर गया है, क्या हो गया है? चलिए सभी लोग आंसर कर रहे हैं ऑप्शन सी। ध्यान दीजिएगा, यहां पर हम आंसर लगाएंगे ऑप्शन ए डेस्कटॉप, क्योंकि डेस्कटॉप में ध्यान दो मोबाइल, आईपैड और लैपटॉप वो ऐसे संचार के माध्यम है जो कि पोर्टेबल है, जो कि इधर से उधर यूज किए जा सकते हैं, आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैरी कर सकते हो, आराम से ले जा सकते हो, है ना। लेकिन डेस्कटॉप आपका एक जगह फिक्स हो जाता है, उसको ऐसा नहीं है कि बेड पर लेकर के बैठ गए करने लगे काम, ऑफिस में उठा लाए फिर हम घर पर ले गए, उसके साथ हम ऐसा नहीं कर सकते, वो एक जगह फिक्स हो जाता है। तो चारों में अलग क्या है? ऑप्शन ए। अगले प्रश्न पर आए, मंगल, सूर्य, वरुण और यूरेनम।
बताइएगा। मंगल, वरुण, सूर्य, यूरेनस। बहुत बढ़िया, जिन्होंने आंसर किया हुआ है ऑप्शन बी सूर्य। क्यों? क्योंकि मंगल, वरुण और यूरेनस ये तीनों ही क्या है, ये तीनों ही हमारा ग्रह है, जबकि सूर्य क्या है, ये एक प्रकार का तारा है। सूर्य क्या है, एक प्रकार का तारा। तो बी, यहाँ पर कई सारे लोग ए ऑप्शन बोल रहे हैं, गलत होगा। 14 का ऑप्शन बी एकदम सही है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। वीडियो को शेयर कर दो भाई, क्या, क्या, क्या कर रहे हो आप सब लोग, जल्दी से शेयर कर दो वीडियो को। अभी लाइक बहुत कम लाइव बच्चे हैं, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। अगला क्वेश्चन है शतरंज, फुटबॉल, बेसबॉल और वॉलीबॉल, जल्दी से। और इसमें से ऑप्शन ए आ रहा है, मतलब कि शतरंज। सब लोग आंसर कर रहे हैं शतरंज यानी कि चेस। ये बताओ इसमें से आपका पसंदीदा गेम कौन सा है, क्योंकि फुटबॉल, वॉलीबॉल और बेसबॉल ये सारे ही गेम वो हैं जो कि हम लोग जा कर के ग्राउंड में खेलते हैं, घर पर नहीं खेलते, बाहर खेलते हैं। अगर फुटबॉल घर के अंदर शुरू किया खेलना तो सबसे पहले पापा का फुट आपको बॉल बना देगा। तो यहाँ पर फुटबॉल हुआ, वॉलीबॉल हुआ, बेसबॉल हुआ, ये सारी चीज़ें आउटडोर गेम्स है, हम लोग बाहर खेलते हैं, लेकिन शतरंज हम लोग घर पर खेलते हैं। आप लोगों का कोई ऐसा है जिसका चेस भी फेवरेट हो, कोई ऐसा कैंडिडेट जिसको चेस में, क्योंकि बहुत ही कम कैंडिडेट हैं जो चेस में इंटरेस्टेड होते हैं, पर आपको बताएँ बहुत इंटरेस्टिंग गेम होता है और ये मेरा फेवरेट है, ये मेरा फेवरेट गेम है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है चेस खेलना। तो जितना भी है वॉलीबॉल, वॉलीबॉल, बेसबॉल, ये सब तो चलो बाहर का गेम हो गया, लेकिन घर पे बैठो तो लूडो मत खेलो, कोशिश करो कि चेस खेलो। चेस खेलना से दिमाग तेज होता है, बहुत अच्छा होता है चेस खेलना। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। बहुत बढ़िया मैम, सीजीएल और यूपी ट्रिपल एससी का एक ही दिन एग्जाम। आ, चलो आपका कमेंट काफी बड़ा है और निकल गया, स्किप हो गया। विद्यार्थी, प्रधानाध्यापक, प्रधानाचार्य, प्रधान अध्यापिका। बहुत आसान प्रश्न है, कोई ऐसा कैंडिडेट है ही नहीं जो आंसर ना कर सके। क्यों? क्योंकि प्रधान अध्यापक, प्रधानाचार्य और प्रधान अध्यापिका ये तीनों ही क्या हैं, ये तीनों ही एक पद का नेतृत्व, भाई प्रधान है, सब में प्रधान लिखा हुआ है ना, तो ये अपने अपने पद के प्रधान होते हैं, एक ग्रुप के प्रधान हो गए। लेकिन विद्यार्थी किसी का प्रधान नहीं है, विद्यार्थी अपने आप में एक विद्यार्थी है। तो आंसर क्या हो जाएगा, स्टूडेंट, ऑप्शन ए। और हेड मास्टर, प्रिंसिपल और हेड टीचर अलग हो गया। भाई टीचरों में एक हेड टीचर हो गया, प्रिंसिपल है आपका पता है स्कूल में एक प्रिंसिपल हेड होता है, दी हेड मास्टर है ना। अगले क्वेश्चन में लाभ हानि, भारी मोटा, जन्म मृत्यु, पास दूर, क्या आंसर लगाएँगे?
Exam दे प्लीज सत्यम सर तक ये बात बोल दीजिए। आप कमेंट करके नीचे लिख दीजिएगा, सत्यम सर आपका कमेंट रीड कर लेंगे, या टेलीग्राम के थ्रू या किसी और कम्युनिकेशन के थ्रू आप उनसे पूछ सकते हो। ऑप्शन बी जितने लोग कह रहे हैं एकदम सही है, क्योंकि लाभ और हानि, जन्म और मृत्यु, पास और दूर सभी क्या है, अपोजिट है, एक दूसरे के विपरीत है, लेकिन भारी और मोटा एक दूसरे का विपरीत बिल्कुल भी नहीं है। अगले क्वेश्चन पर आए, L O T W E H और पी वी। बहुत आसान प्रश्न है। अगला टाइप हमारा शुरू हो चुका है, जो और टाइप बनते हैं Classification में। दूसरा टाइप देखा है, अब तीसरा टाइप हम लोग देख रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, एल और ओ में तीन का डिफरेंस है, टी और डब्ल्यू में भी तीन का डिफरेंस है, सोलह और वी में छह का डिफरेंस है, ई और एच में तीन का डिफरेंस है। तो यहाँ पर सबसे जो अलग डिफरेंस है वो है डी में, तो यही हमारा इन चारों में भिन्न होगा, विषम होगा। बहुत बढ़िया, डी आंसर सभी का सही है। अगले क्वेश्चन पर आए, S I P G E और ए एस, बताइएगा। बहुत बढ़िया, जिन्होंने आंसर किया है ऑप्शन डी सुद्धा सा, साधना जी ने, और कोई? बहुत बढ़िया। देखो पी क्या है, पी एक धातु फास्फोरस है। पी किसका सिंबल होता है? फास्फोरस का। किसका? पी हो गया फास्फोरस का। और उसी के साथ बहुत बढ़िया, ये आपका एक अधातु है। और आपका एसआई क्या है, कोई बताएगा? एसआई जीई क्या है, कोई ऐसा जो बताना चाहे? एसआई क्या है? सिलिकॉन है। पी का हमने क्या बताया? फास्फोरस। बहुत बढ़िया, सिलिकॉन एकदम करेक्ट आंसर है। जरा बताओ जीई क्या है? उपधातु। बहुत बढ़िया, सिलिकॉन, जर्मेनियम, जर्मेनियम, बहुत बढ़िया। जीई आपका हम लिख नहीं रहे हैं, जर्मेनियम हो गया जीई आपका, और आर्सेनिक हो गया एएस। एएस क्या हो गया? आर्सेनिक हो गया, ठीक है। लेकिन जो पी है वो फास्फोरस आपका अधातु है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। कार संबंधित है टायर से, उसी प्रकार कुर्सी संबंधित है। अब टायर किस, कार में हमको क्या देखने को मिलता है? कार किसके सहारे चलती है? टायर के सहारे, ठीक है। कार टायर के सहारे चलती है। तो अब आपके मन में आएगा कि मैम टा, का, कार अगर टायर के सहारे चलती है तो चेयर अपने किसके सहारे चलता है? हिंदी नहीं दिया हुआ है, बैक हो गया, रेस्ट हो गया, लेग्स। आंसर क्या लगा देंगे? रेक्स, जिसको क्या बोलते हैं? पाया। कुर्सी में पाए मिलते हैं देखने के लिए, उसको लेग्स बोलते हैं, पाया बोलते हैं, ऑप्शन डी, क्योंकि कार जो है वो टायर पर टिकी रहती है और जो कुर्सी है वो अपने पैरों पर टिकी होती है, लेग्स पर टिकी होती है।
अगला क्वेश्चन जो कि पिक्चर से संबंधित है, बहुत आसान प्रश्न है, ऐसा कोई कैंडिडेट नहीं है जो ऐसे प्रश्नों को एग्जाम में छोड़ करके आएगा। ऐसे प्रश्नों को कतई गलती मत करना। होता क्या है यहाँ पर तो कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है कि अरे बहुत हल्का हलवा प्रश्न है, बहुत आसान प्रश्न है, लेकिन जब एग्जाम में जाते हो इतना सारा प्रेशर होता है कि आप जल्दबाजी में गलत आंसर लगा के आ जाते हो। तो डी आंसर होगा हमारा, क्योंकि यहाँ सब में मिरर इमेज दिया हुआ है और डी एज इट इज लिखा हुआ है, और हमेशा ध्यान देना ऐसे प्रश्नों में डी दिया है और आप एग्जाम में डी मार के चले आओगे और वही क्वेश्चन आपको निगेटिव में ले जाएगा, आते हुए गलत करके आओगे। इसलिए ध्यान देना कि वो जो डी दिया हुआ है वो किस ऑप्शन में दिया है। बी ऑप्शन हमारा सही होगा जिसमें डी दिया हुआ है। अगले क्वेश्चन पर आए, एफ एच ओ और के क्या हो जाएगा बताइएगा। बहुत बढ़िया, जिन्होंने सी आंसर किया है, ध्यान दीजिए ए बी और जो डी है ये सभी के सभी सीधी खड़ी रेखाओं से बना है, लाइंस से बना हुआ है, लेकिन जो सी है वो एक सर्कल है, वो रेखाओं से मिलकर के नहीं बना, इसलिए आंसर करेंगे सी। और ये सी हमको किस ऑप्शन में मिल रहा है, ऑप्शन बी में मिल रहा है। So the right answer is option B. अगले क्वेश्चन पर आते हैं, बहुत बढ़िया जिन्होंने ओ बोला था। अब यहाँ पर बहुत आसान प्रश्न, ये सभी नंबर्स जैसे फोर्थ, फिफ्थ, नाइन्थ, ये नाइन्थ है ना, हाँ नाइन्थ हो गया। तो ये ए बी सी जो है ये रोमन अंक दिए हुए हैं, जबकि ये आपका नंबर लिखा हुआ है, इंग्लिश नंबर है, और ये हमको ऑप्शन डी किसमें मिल रहा है, सी वाले ऑप्शन में डी फिगर मिल रहा है। आंसर क्या लगा देंगे, ऑप्शन सी। क्या कोई ऐसा कैंडिडेट है जो इन प्रश्नों को नहीं समझ पा रहा? ऐसा तो कोई स्टूडेंट नहीं होगा जो इन प्रश्नों को ना समझ पा रहा हो, है ना। क्या आंसर लगा देंगे अगले प्रश्न का, वी, टी, एल और एस। ऑप्शन सी एस जिन्होंने आंसर किया है, वेरी गुड, क्योंकि आ, ये सभी क्या है, ये सभी सम संख्या वाले नंबर हैं, इवन नंबर्स पर इनकी वैल्यू आती है, लेकिन एस की वैल्यू ऑड नंबर पर आती है, इसलिए डी फिगर जो है जो हमको मिल रहा है ऑप्शन बी में, आंसर लगा देंगे ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन बहुत आसान प्रश्न है, एक बार फिर से हमारा आंसर क्या होगा, एक बार फिर से डी आंसर होगा। क्यों भाई, ई की प्लेस वैल्यू जी की और आई की, सबकी प्लेस वैल्यू है, और एल की प्लेस वैल्यू 12 होती है ना कि 10। तो आंसर क्या लगा देंगे, सी, जिसमें डी फिगर दिया हुआ है। अगले क्वेश्चन पे अल्फा, बीटा और एक और सी, अ, हमें सिंबल दिया हुआ है और एन, और एक बार फिर से पिक्चर्स में देखो कितने आसान प्रश्न अभी तक ग्रुप डी में पूछे गए हैं, देखते ही आंसर कर दिया भैया। एक बार फिर से डी वाला फिगर होगा क्योंकि ये तीनों ही क्या है, सिंबल्स हैं, प्रतीक है और वो अल्फाबेट है, तो डी फिगर हमको अब की सी ऑप्शन में मिल रहा है। बहुत बढ़िया राकेश, पिंटू, चेतन, यास्मिन, अंकित, बबलू, मधु, शबीर, एकदम सही है। अगला क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। सी आंसर कर रहे हैं, ध्यान देना यहाँ पे बी वाला फिगर होगा जितने लोग भी सी बोल रहे हो, क्योंकि ये क्या है, वाटर इमेज, ये भी क्या है, वाटर इमेज, ये भी क्या है, वाटर इमेज, लेकिन एस का वाटर इमेज ये नहीं होता, एस का वाटर इमेज ये होता है, ठीक है। एस का वाटर इमेज ध्यान दीजिएगा तो आंसर लगाएंगे ऑप्शन बी। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, रैक, विंडो, डोर और शटर। और आपको बता दें यही प्रश्न अभी इससे कल वाली क्लास में हम लोगों ने किया था, वहां पर हिंदी में ये प्रश्न अवेलेबल था, यहाँ पर इंग्लिश में अवेलेबल है। आप देख सकते हो कि क्वेश्चन सेम है लेकिन रिपीट कैसे हुआ, एक बार हिंदी में पूछा गया तो एक बार इंग्लिश में। यही आपके साथ होगा, यही एग्जाम में हुआ है। आपके ऑप्शन से क्वेश्चन, क्वेश्चन से ऑप्शन बनते हैं और उन्हीं क्वेश्चन को कभी आपसे डायरेक्ट हिंदी में पूछता है तो कभी आपसे इंग्लिश में पूछता है। अब यहाँ पे विंडो, शटर और डोर, ये तीनों ही क्या है, बंद और खोलने वाली चीजें हैं। इस विंडो भी खोली बंद की जाती है, शटर भी खोला बंद किया जाता है, डोर भी बंद और खोला जाता है, लेकिन रैक, सामान रखने की जो रैक होती है जिसपे वस्तुओं को रखते हैं उसको बोलते हैं रैक। बहुत बढ़िया, सी आंसर क्यों बोल रहे हो, दरवाजा गलत होगा जितने लोग कह रहे हैं। यहाँ पर चित्र गायब है, कोई बात नहीं, अगले क्वेश्चन पर आते हैं और हमको चित्र मिल गया। चलिए कौन सा चित्र होगा? बहुत बढ़िया, देखो कितना आसान प्रश्न है। आप ये कह सकते हो कि ये तीनों पी की आकृति चल रही है, उसको रोटेट कर रहा है, यहाँ पे एक नया आ गया है, इसलिए हमने डी वाला लगा दिया जो कि सी में अवेलेबल है। एक बात और कह सकते हैं क्या, क्योंकि पी का वाटर इमेज, पी का मिरर इमेज, पी का जल पर, जल प्रतिबिंब और दल, जल और दर्पण प्रतिबिंब दिया गया है और एक्स का जल, जल प्रतिबिंब और दर्पण प्रतिबिंब एज इट इज होता है, कोई चेंज नहीं होता। तो दो लॉजिक से समझ सकते हो, कोई सा भी लॉजिक कि या तो ये पी की ही आकृति को घुमा के दिखा रहा है और एक नई आकृति मिल गई है तो वो इन सब में क्या होगा, अलग होगा, गलत होने का तो सवाल ही नहीं होता है। अगले क्वेश्चन में भी गलती का कोई सवाल होता ही नहीं है, क्योंकि इन ये सभी प्रतीक हैं और ये जो है अल्फ़ाबेटिकल है, अल्फ़ाबेट है, वर्णमाला है, वर्णमाला का एक अक्षर है, इसलिए ये डी होगा और डी हमको कहाँ मिल रहा है, ऑप्शन ए में। बहुत बढ़िया जिन्होंने ए आंसर किया है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन नया टाइप हमारे पास आ गया है जो कि अल्फ़ाबेट से ही संबंधित है, अल्फ़ाबेट से ही संबंधित है। देखिए और करिए इसका क्या आंसर होगा। हाँ चलिए तो देखिए इस क्वेश्चन का और बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा सभी लोग। Option, option A, option A, option A, सभी लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं। चलिए देखते हैं। देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, एम एन ओ, ठीक है, एम एन ओ सीरियल में चल रहा है, सात दो नौ, नौ दो ग्यारह, दो और एक तीन, तीन दो पाँच, इक्कीस दो तेईस, तेईस दो पच्चीस, और ये आपका कंटिन्यूअस चल रहा है, इसलिए ऑप्शन ए हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन ई और फाइव, टी ट्वेंटी, वी सिक्सटीन और जेड ट्वेंटी सिक्स। क्या कोई ऐसा है जो इसमें भी सोचना पड़े? बिल्कुल नहीं। क्या देखा भैया, वी की वैल्यू सोलह नहीं होती, वी की वैल्यू क्या होती है बाईस, और यही क्या हो गया इन सब में अलग, ऑप्शन सी जो कि किसमें है, डी में है। ई की वैल्यू पांच, टी की वैल्यू बीस और जेड की वैल्यू छब्बीस होती है। अगले क्वेश्चन पर आए। अगला क्वेश्चन देखिए, ई एल एम एस, एक मिनट रुकिएगा, इस क्वेश्चन को करिए सभी लोग। क्या हो जाएगा इसका आंसर? बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी सभी लोग कह रहे हैं, जितने लोग डी आंसर कर रहे हैं। देखो इन क्वेश्चंस में ये जो नया टाइप आपके सामने है, जैसे अभी हम लोगों ने पिक्चर वाला अटेम्प्ट किया, अब एक ये नया टाइप देखने को मिला। इस नए टाइप में क्या हो रहा है कि आपको सबसे पहले दिए हुए वर्ड को पुनर्व्यवस्थित करना पड़ेगा, ऐसा यहाँ पर आपको ऑलरेडी बोला गया है। तो अगर ऐसा क्वेश्चन दिखे एक बार उसको पढ़ जरूर लेना कि वो कह क्या रहा है। क्वेश्चन को पुनः व्यवस्थित किया गया है, दिए हुए अल्फाबेट से एक वर्ड बनेगा, पहले उसको बनाओ। जैसे इससे क्या बनेगा, स्मेल। पहले वाले वर्ड से क्या बन जाएगा? पहले वाले वर्ड से बनेगा स्मेल। दूसरे वाले, दूसरे वाले वर्ड से क्या बनेगा? हम्म, दूसरे वाले वर्ड से क्या बनेगा? हियर। तीसरे वाले से और चौथे वाले से, पहले में बनेगा स्मेल, दूसरे में बनेगा हियर, तीसरे में बनेगा थिंक और चौथे में बनेगा टीज। और अब पूछ रहा है कि अब पुनर्व्यवस्थित के बाद कौन सा होगा, तो इन सभी में जो आपका टीज है ये अलग हो जाएगा, क्योंकि स्मेल करना, सुनना और सोचना एक स्वाभाविक क्रिया है और टीज करना क्या होता है, किसी को परेशान करना। हम किसी से ये नहीं कहते भैया सूंघ के देखो, मतलब स्मेल पार हम सब में होती है, ठीक है। हियर का हो गया सुनना, थिंक, ये तीनों एक जैसे मिलते जुलते हैं, लेकिन टीज हम किसी को जाके करते हैं, टीज किसी को परेशान करते हैं, तंग करते हैं, इसलिए आंसर क्या होगा, डी। अगले क्वेश्चन पर पुनर्व्यवस्थित कीजिएगा शब्दों को, पुनर्व्यवस्थित कीजिएगा शब्दों को, तब आंसर कीजिएगा। देखो ए से क्या बनेगा, पहला शब्द क्या बना, नॉवेल। दूसरा शब्द क्या बन जाएगा, थीसिस। दूसरा शब्द क्या बन जाएगा आपका, थीसिस। तीसरा शब्द क्या बन जाएगा, अगर सी से देखें तो, सी से देखें तो मैगजीन। तीसरे सी से क्या बन जाएगा, मैगजीन बन जाएगा। और अगला क्या बनेगा आपका, डिक्शनरी। बहुत बढ़िया जिन्होंने मैगजीन बोला है, बहुत बढ़िया, थीसिस, नॉवेल, मैगजीन और अगला आपका होगा डिक्शनरी। और आंसर क्या लगा देंगे, वेरी गुड। देखो डिक्शनरी, ठीक, अब देखो नॉवेल क्या है, एक बुक है। मैगजीन क्या है, ये भी बुक है। डिक्शनरी क्या है, ये भी बुक होती है। लेकिन थीसिस क्या है, थीसिस जब आप रिसर्च करते हो, आपका जो रिसर्च से रिलेटेड होता है वो है। डिक्शनरी आपकी एक बुक है, डिक्शनरी आती है जिसमें आपके शब्द दिए होते हैं, आप उसको पढ़ते हो। मैगजीन अपने आप में एक बुक है, वो नॉवेल अपने आप में एक बुक है। लेकिन थीसिस क्या है, थीसिस पहले हम रिसर्च करते हैं तब लिखते हैं। आया समझ में? तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा आंसर होगा। एक मिनट, सी नहीं होगा, थीसिस कहां पर है, बी, ऑप्शन बी हमारा आंसर होगा। वेरी गुड। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। एक बार फिर से रीअरेंज करना है सभी को। एल ए एफ सी, इससे क्या बन जाएगा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ये क्या बन जाएगा, काफ। ठीक है, क्या बन जाएगा, काफ बन जाएगा। अगला बताइए, काफ किसे कहते हैं, पता है मैगजीन नहीं बनेगा, आ, ए दे रखा है। अच्छा, मैगजीन नहीं बनेगा भाई, बता तो दिया। हम कैसे जानेंगे रीअरेंज, यहाँ पर पुनर्व्यवस्थित आपको बोला जाएगा, आपको बताया जाएगा कि दिए हुए वर्डों को सबसे पहले पुनर्व्यवस्थित करिए, कैसे, उनके स्वाभाविक क्रम में। स्वाभाविक क्रम में मतलब कि जिसका एक मीनिंग निकल के आए, ऐसे क्रम में उसको आपको अरेंज करना है और अरेंज करने के बाद आपको इसका आंसर करना है। अगला क्या होगा, डकलिंग। अगले का क्या बन रहा है, आपको पता होना चाहिए काफ किसे कहते हैं, गाय के बच्चे को। लिख लीजिएगा सभी लोग, काफ गाय के बच्चे को कहते हैं। डकलिंग किसे कहते हैं, ये इसलिए क्योंकि वापस से प्रश्न यहीं से बनेगा। आपको अगर पता होगा कि काफ का मीनिंग होता है गाय का बच्चा, और अगर आपको ऐसे वर्ड दे दिए जाएंगे तभी जाकर आप ऐसे प्रश्नों को हल कर पाओगे। तो, अ, काफ हो गया, डकलिंग हो गया। डकलिंग किसे कहते हैं, बत्तख के बच्चे को, ये भी लिख लो। डकलिंग किसे कहते हैं, बत्तख के बच्चे को। तीसरा आपका दिया हुआ है I R I L N I G H E, ये क्या होता है, ये होता है, ठीक, ये आपका होता है हायरलिंग। हायरलिंग क्या है, हायरलिंग आपका होता है चलो इसका मीनिंग अभी रुक के बताएंगे, नहीं तो इसको बताते ही आप लोग आंसर करना शुरू कर दोगे। हमने स्टेटमेंट आर्गुमेंट कंक्लूजन में प्रॉब्लम है, कैसे सॉल्व होगा। चलो अगला चैप्टर हम वही कराएंगे, पहले एक बार इसको कर लो। बीसीयू क्या होता है, उससे बनेगा, इससे बनेगा कब, जो कि शेर के बच्चे को कहते हैं। अब तीनों कहीं ना कहीं किसी बच्चे का नाम दे के रखा हुआ है। और जो हायरलिंग है, जो हायरलिंग है ये क्या होता है, ये आपका पैसा लेकर काम करने का एक प्रोसेस है। पैसा लेकर आप जो काम करते हो ये एक प्रोसेस है। तो बाकी तीनों में जानवरों के बच्चों के नाम दिए हुए हैं और जो ऑप्शन सी है वो हमारा इन तीनों से भिन्न है, वो किसी भी बच्चे का नाम नहीं है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, ये आपका बनेगा क्लोथ, ये आपका बनेगा कॉलिव, ए आपका बनेगा कॉलिव जिसका अर्थ होता है लॉन्ग, पता होना चाहिए, लिख लो इसको। क्लोथ का मतलब सभी को पता है कपड़ा, क्लोथ का मतलब सभी को पता है क्या, कपड़ा। ये आपका क्या है, चिली। चिली का अर्थ क्या होता है, चिली का अर्थ होता है लाल मिर्च। और अगला है क्यूमिन। ऑप्शन सी जिन्होंने आंसर किया है, बहुत बढ़िया। चलो शॉर्टकट में लिख रहे हैं, एक लेटर कम करके लिख रहे हैं, शॉर्टकट में एक लेटर कम लिख कर, करके लिख रहे हैं, जैसे व्हाट्सएप में लिखते हैं। तो चिली हो गया आपका, क्यूमिन हो गया आपका, क्लोथ हो गया, क्लोव हो गया। क्लोव का मतलब लॉन्ग, क्लोथ का मतलब कपड़ा, क्यूमिन का मतलब जीरा, और चिली का मतलब क्या हो गया, चिली का मतलब हो गया मिर्चा। और इन सब में ये कहीं ना कहीं मसाले हैं। और ऑप्शन सी आपका कपड़ा, जो कि इन इन सभी से क्या है, इन सभी से भिन्न है। बहुत बढ़िया, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दे रहा है, सी एच आई एन है, टी आई एल ई आर है, ई ई एफ टी है और टी ई आर एम ई है। अब ध्यान दो, चिन्ह लिखा हुआ है, इसको अगर अरेंज करें तो इंच बन जाएगा, इससे क्या बन जाएगा, लीटर बन जाएगा। एल टी आर शॉर्टकट में भी लिख सकते हो, एल टी आर, ठीक है। बहुत हार्ड लग रहा है, हार्ड इसलिए लग रहा है क्योंकि हमें इसे अरेंज करना पड़ रहा है। मीनिंग निकालने के पहले ही हमें ऐसे वर्ड समझ ही में नहीं आ रहे हैं। तो जब आप इसको देखोगे, आपको ये इंग्लिश वर्ड पता होगा, तभी आप इसको अरेंज कर पाओगे, तभी आप समझ पाओगे कि सी एच आई एन से और नया वर्ड क्या बन सकता है, इंच बन सकता है, ठीक है। टी I L E R क्या बन सकता है, तो लीटर बन सकता, लीटर बन सकता है। ये क्या हो जाएगा आपका, फीट हो जाएगा। और नीचे वाला ऑप्शन डी जो दे के रखा हुआ है, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी सभी लोग आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, मीटर, ठीक। अब इंच, लीटर और मीटर मापने की एक क्रिया है, जबकि फीट का अर्थ क्या होता है ये हम सब लोगों को पता है। फीट का अर्थ कोई मापने की क्रिया नहीं होती, इसलिए आंसर क्या लगा देंगे, ऑप्शन सी। अगले क्वेश्चन पर आ गए। अगला क्वेश्चन होमवर्क के लिए लिख लो, अगला क्वेश्चन होमवर्क के लिए, ठीक है। इसी तरह पुनर्व्यवस्थित कीजिएगा, इसी तरह पुनर्व्यवस्थित कीजिएगा और इसका आंसर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंगर और एंगुलर, पुअर्टी और पुअर, रिचनेस और रिच और एडवर्सिटी और प्रॉस्पेरिटी, क्या आंसर लगा देंगे? एंगुलर, साउंड चला गया, अरे गलती से साउंड चला गया, कोई बात नहीं, अब ध्यान दो यहां पर, ठीक है। एडवर्सिटी और प्रॉस्पेरिटी ये दोनों ही क्या होगा, एडवर्सिटी और प्रॉस्पेरिटी ये दोनों ही क्या है, प्रॉपर आवाज आ रही है, ये दोनों ही क्या है, दोनों ही नाउन है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। क्या आवाज नहीं आ रही है? आवाज आ रही है कि सभी लोगों को?
ऑल ओके, ठीक है भैया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो ध्यान दो फिर से, एंगल नाउन है, एंगुलर एडजेक्टिव है, पुअर्टी नाउन है, पुअर एडजेक्टिव है, रिचनेस नाउन है, रिच एडजेक्टिव है, जबकि एडवर्सिटी भी नाउन है और प्रॉस्पेरिटी भी नाउन है, इसलिए हमारा आंसर होगा ऑप्शन डी। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये भी क्वेश्चन होमवर्क के लिए लो, आराम से घर पर करना, आराम से घर पर बैठ करके करिएगा। अगला क्वेश्चन रीअरेंज वाला होमवर्क पर घर पर करिएगा, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि स्क्रीनशॉट ले लोगे तो क्या होगा, बार बार आपको वीडियो पर आकर के नहीं देखना पड़ेगा, सॉल्व करने के बाद ही कमेंट कर सकते हैं, सॉल्व करने के बाद ही कमेंट करके आंसर कर सकते हैं, ठीक है। 39 का बी होगा, आ जाओ देख लें 39, 39 का बी होमवर्क दिया हुआ है, चलो देखना बी होगा या सी होगा, स्टडी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या दे के रखा हुआ है, एम की प्लेस वैल्यू 13, डब्ल्यू की वैल्यू 23 और जे की वैल्यू 10, तो अलग क्या हो जाएगा ई, क्योंकि ई की प्लेस वैल्यू 5 होती है और यहाँ पर 20 दे के रखा है, तो आंसर क्या लगा देंगे ऑप्शन बी, जिसमें सी अवेलेबल है। अगला क्या है, टी वी एल और एम।
किनारे से जाना, टीवी के आगे रखना, धीरे से जूता उतार के।
बहुत बढ़िया, देखो टी वी और एल ये सारे ही दो रेखाओं से मिलकर के बने हैं, जबकि जो एम है वो चार रेखाओं से मिलकर के बना है, इसलिए ये चौथा वाला फिगर हमारा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अब इसमें भी आपको असंगत पद बताना है, जरा बताइए असंगत पद इसमें भी आपको बताना है, आंसर कीजिएगा। Option D, option D, option D सभी लोग कह रहे हैं, यहाँ पे पॉइंट होना चाहिए, इसको पॉइंट कर लो। ऑप्शन डी सभी लोग कह रहे हैं, बहुत बढ़िया, क्योंकि बाकी सब दशमलव में दे के रखा हुआ और ये भिन्न में दे करके रखा हुआ है, इसलिए। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, Eight five one two seven one nine one का वन और फोर का सिक्सटी फोर, क्या दे के रखा हुआ है? फोर्टी सेवन। फोर्टी सेवन देखो एक बार फिर से, फोर्टी सेवन देखो एक बार फिर से, यहाँ पे दशमलव लगा लेना, क्वेश्चन मार्क हटा देना, ठीक है, क्वेश्चन मार्क हटा देना, दशमलव लगा लेना यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखो, आठ का क्यूब कितना होता है? नौ सौ बारह होता है कि नहीं होता है? आठ का क्यूब कितना होता है? पांच सौ बारह। नौ का क्यूब सेवन वन नाइन नहीं होता है, कितना होता है? सेवन टू नाइन। एक का क्यूब एक होता है और चार का क्यूब कितना होता है? चौसठ होता है। इसलिए हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी इन तीनों में अलग है क्योंकि नाइन का क्यूब सेवन टू नाइन होता है, ना कि सेवन वन नाइन। अगला क्वेश्चन क्या हो जाएगा इसका आंसर? फोर फोर वन। बहुत बढ़िया, क्यों? क्योंकि ये क्या है? फोर फोर वन क्यों होगा जरा बताना। फोर फोर वन किसका स्क्वायर होता है? इक्कीस का। सेवन टू नाइन किसका स्क्वायर होता है? उन्नीस का। वन थ्री थ्री वन क्या है, कोई बताएगा हमको? स्क्वायर है, बहुत बढ़िया, इक्कीस का स्क्वायर है, वेरी गुड। अगला जरा बताओ हमको, इसमें स्क्वायर नहीं होता है, बहुत बढ़िया, जिन्होंने बताया है ग्यारह का क्यूब, वेरी गुड, नाइनटीन का स्क्वायर। फोर फोर वन जैसे ही आपने आंसर किया, आपको ये भी तो देखना है सेवन टू नाइन भी किसका स्क्वायर है? उन्नीस का स्क्वायर है, उन्नीस का स्क्वायर है कि नहीं? तो आंसर क्या लगा देंगे? सैतालीस। फिर से देखिए मैम, दोबारा अभी तो दोबारा बताया था भाई, अभी तो दोबारा बताया था।
फोर फोर वन का हो गया, नाइनटीन का स्क्वायर थ्री सिक्स वन, अच्छा नौ का क्यूब होता है, वो तो गलत हो गया ना। हाँ चलो बिल्कुल सही जिन्होंने आंसर किया है, वेरी गुड। एक मिनट रुक जाओ सभी लोग, एक मिनट रुक जाओ सभी लोग, वेरी गुड। चलो फोर फोर वन होगा करेक्ट, क्योंकि बाकी सारे क्यूब हैं। सेवन टू नाइन अभी हमने किया तो वो मेरे ध्यान में आ गया। ये आपका ये स्क्वायर हो गया, बाकी सब आपका क्या है, बाकी सब आपका क्यूब है। बारह का नहीं इक्कीस का स्क्वायर है, ठीक है। बाकी आपका क्यूब हो गया है किसका, बाकी तीनों क्या है, क्यूब है। और हाँ जी बहुत बढ़िया, आठ का क्यूब थोड़ी है। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। One six eight, one seven eight, one six eight, one seven six, one nine eight और वन फाइव फोर, क्या आंसर लगा देंगे? बहुत बढ़िया जिन्होंने वन सिक्स एट आंसर किया है। लॉजिक बताएगा कोई, वन सिक्स एट क्यों होगा? ऑप्शन ए एकदम करेक्ट है। क्यों? क्योंकि का पहला और आखिरी अक्षर को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सात। आठ और एक कितना हो जाएगा, नौ। चार और एक कितना हो जाएगा, पांच। लेकिन आठ और एक को जोड़ने पर नौ होता है, जबकि बीच में सिक्स दिया हुआ है, इसलिए बहुत बढ़िया जिन्होंने लॉजिक बताया है। मनीष जी एकदम सही है, नीरज बहुत बढ़िया। तो अगला हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन ए, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर, अगला क्वेश्चन दे रहे हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा।
अगर मान लो आपको ये ऑप्शन दिया जाए 37, 19, 61, 37, 19, 61 और 27, अब जरा बताओ इन चारों ऑप्शन में। बहुत बढ़िया विशु जी, 37, 61, 19 और 27 में क्या आंसर लगाएंगे? 61 आंसर क्यों लगाएंगे, कोई बता सकता है? 3 का क्यूब, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ये भी कह सकते हैं ये क्या है, 3 का क्यूब है और ये किसी भी संख्या का क्यूब या स्क्वायर नहीं है। और एक चीज और कह सकते हैं, 37 क्यों लगा रहे हो, जरा लॉजिक बताइएगा। ऑड तो सारे ही हैं, 37, 21, 19 और सिक्सटी, अ, 27, ये सारे ही क्या है, ऑड नंबर है, लेकिन ये तीनों क्या है, प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्याएं हैं। क्या है, प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्याएं हैं। क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो आंसर क्या लगा देंगे, 27। वेरी गुड। आज के लिए इतना ही, बाकी का कल कंटिन्यू करेंगे, कल मिलेंगे आप सब लोगों से। आज के लिए इतना ही। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you very much to all of you. Tata, bye bye to all.